Welcome to my channel and my course of number system. It is presented by me Shubham Srivastav, aptitude trainer at SISTec Gandhinagar Bhopal, educator at Unacademy. So let's start. Uh, जैसा कि हम लोग डिस्कस कर चुके थे कि इस पर्टिकुलर पार्ट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं द टाइप्स ऑफ नंबर्स और इन भी इनमें से भी हम लोग तीन टाइप के नंबर्स को यहाँ पे डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं that was that were natural numbers whole numbers and integers. अब हम लोग uh, यहाँ पढ़ने वाले हैं rational numbers, irrational numbers, real numbers, imaginary numbers as well as complex numbers. तो यहाँ जब हम लोग देखेंगे, मैंने आपको बताया था कि ये जो यहाँ पे क्लासिफिकेशन है रियल नंबर्स का, तो बेसिकली रियल नंबर्स के अंदर यहाँ से लेके जितने भी ये नंबर्स थे ये सारे के सारे रियल नंबर्स के पार्ट हैं। तो रियल नंबर का एक क्लासिफिकेशन हम लोग यहाँ ये भी कर सकते हैं कि इनको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, that is decimal numbers and integers. तो इंटीजर्स आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी कि इंटीजर्स में जो भी होता है negative zero and positive numbers, वो जो है वो नेचुरल नंबर का कहीं ना कहीं पार्ट होते हैं और वो होल नंबर्स जो हैं होल होते हैं, वो पूरे के पूरे नंबर्स होते हैं, वहाँ पे डेसिमल इन्वॉल्व नहीं होता, वहाँ पे पॉइंट नहीं आता है, वहाँ फ्रैक्शन इन्वॉल्व नहीं होता, टू ऑन थ्री जो है ये इंटीजर का पार्ट नहीं होता। तो एक पार्ट तो कहने का मतलब क्या है कि वो नंबर्स का हो गया जो पूरे पूरे नंबर्स हैं, और दूसरा पार्ट क्या हो गया जहाँ पे डेसिमल इन्वॉल्व है। तो अब आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं, आज हम लोग इन डिटेल डेसिमल्स को पढ़ेंगे इस लेक्चर में, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा लेक्चर जो बेसिकली ये डिवोट करा गया है, ये किसके लिए डिवोट करा गया है, ये डेसिमल एक्सप्रेशंस के लिए। डेसिमल एक्सप्रेशन को मेनली यहाँ पे हम लोग इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डेसिमल एक्सप्रेशंस जो हैं वो दो टाइप के होते हैं, टर्मिनल और टर्मिनेटिंग, और इनको फाइनाइट भी बोलते हैं, इसके अलावा नॉन टर्मिनेटिंग और इनफाइनाइट, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इतना एज्यूम कर लेता हूँ, देखो इतना तो सबको पता है, यहाँ पे मैं ये मान लेता हूँ कि आपको इतना पता है कि डेसिमल्स क्या होते हैं। लाइक कभी भी लिखा हो 1.3, तो जहाँ ये पॉइंट इन्वॉल्व हो जाता है, डेसिमल पॉइंट इन्वॉल्व होता है, वो सारे के सारे डेसिमल एक्सप्रेशन है। अब यहाँ मैंने आपको एक चीज़ बताई थी जब मैंने फ्रैक्शन पढ़ाया था कि अगर वन बाई टू लिखा हुआ है तो अब अगर आप यहाँ टू को टू से वन को डिवाइड कर दोगे तो ये एक्सप्रेशन क्या निकल के आता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो कहीं ना कहीं जो अपने फ्रैक्शंस होते हैं, मैं कह सकता हूँ कि फ्रैक्शंस को हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं डेसिमल एक्सप्रेशन से, यानी ये एक ही चीज़ की, एक ही चीज़ को बताने के दो तरीके हैं। लाइक वन बाई टू अगर लिखा है, इसका क्या मतलब है कि आप पूरे में से आधे पार्ट की बात कर रहे हो, और अगर इसी को आप डिवाइड करके लिख दो तो अगर पॉइंट फाइव कहीं लिखा है तो इसका भी क्या मतलब है कि ये जो है आप आधे पार्ट की बात कर रहे हो। अच्छा, जब मैंने आपको परसेंटेज पढ़ाया था तो फिर मैंने आपको एक चीज़ वहाँ पर बताई थी, वो चीज़ मैंने आपको क्या बताई थी कि अगर आपके सामने वन बाई टू लिखा है तो आप इसको क्या लिख सकते हो, फिफ्टी परसेंट भी आप यहाँ पे इसको लिख सकते हो। और अब मैं क्या बता रहा हूँ कि डेसिमल एक्सप्रेशन में आप इसको क्या लिख सकते हो, ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो कहीं ना कहीं ये तीन तरीके होते हैं एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट करने के, जिनको आप जहाँ चाहो जैसे चाहो एक दूसरे में इंटरचेंज करके इनको यूज़ कर सकते हो। तो बेसिक अगर मेथड आप फॉलो करते हो, आप नॉर्मल चीज़ों को फॉलो करते हो, तो ये दो तरीके आपके बड़े अच्छे माने जाते हैं। लेकिन अगर आप वैदिक मैथ्स को फॉलो करके परसेंटेज वाले क्वेश्चंस को या उनके भी कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन को सॉल्व करते हो तो ये वाला तरीका आपका बहुत अच्छा माना जाएगा वहाँ पे सॉल्व करने के लिए। चलो आते हैं। I hope आपको सबको पता है Decimal Expression क्या होते हैं। अब हम लोग डिस्कस करते हैं। ये भी बेसिकली सबको समझ में आ गया कि हम लोग Decimal Expression को फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं इस बात का कोई ना कोई रोल तो रहता होगा इनके क्लासिफिकेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली जो अपनी यहाँ पे क्लासिफिकेशन है वो कौन सी टाइप है? टर्मिनेटिंग टाइप। टर्मिनेटिंग जैसा नाम से समझ में आ रहा होगा, टर्मिनेट का मतलब क्या होता है? स्टॉप हो जाना, रुक जाना, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं स्टॉप हो जाते हैं एक लिमिट के बाद। लाइक आपका लिखा है 1.33 पे आके ख़त्म हो गया। यहाँ अगर मान लो आपको करना होता 1.2577 पे आके ये ख़त्म हो जा रहा है। यहाँ पे 0.37539 मान लो, कितना भी बड़ा नंबर है, लेकिन अगर ये एक जगह आके ख़त्म हो गया तो ये क्या हो जाएगा? Terminating Decimal Expression. Terminating, terminate का क्या मतलब है? ख़त्म हो जाना। ये कहीं ना कहीं आके एंड हो जाएगा। That's why it is called as terminating decimal expression, ठीक है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल ले लो, आपने बचपन से पढ़ा भी है ये तो I hope सबको आता है कि अगर ज़ीरो पॉइंट फाइव लिखा है तो ये क्या हो गया, पॉइंट फाइव पे ख़त्म हो गया, मतलब ये टर्मिनेटिंग है। अब इसको अगर, अब देखो यहाँ पहले मैं पॉइंट्स पढ़ा देता हूँ, यहाँ पे क्या क्या पॉइंट्स है इसके। सबसे पहले तो कि ये एग्जाम्पल दे रखे हैं zero point two five, two five पे ख़त्म हो गया। फिर क्या एग्जाम्पल है zero point three seven three six five eight nine seven nine seven पे आके ख़त्म हो गया। फिर क्या लिखा है second point, can be expressed in the form of P Y Q. तो पी वाई क्यू के फॉर्म में इनको यहाँ पे एक्सप्रेस करा जा सकता है, ठीक है। और कैसे करा जा सकता है वो बचपन से पढ़ा है हम लोगों ने कि अगर आपके सामने यहाँ पे लिखा है 0.5 तो आप क्या करते हो, यहाँ से ये पॉइंट हटाते हो, अपॉन में 1 लिखते हो और पॉइंट के बाद जितने डिजिट थे उतने ज़ीरो लगा देते हो। तो इसको आप क्या लिख दोगे, फाइव अपॉन टेन, फाइव से आपने इसको कट करा तो आ गया वन बाई टू। अगर यहाँ पे लिखा होता 1.35 तो आप क्या करते, पूरा का पूरा नंबर, इसको पॉइंट हटा के पूरा नंबर लिखते तो क्या हो जाता 135, पॉइंट हटाया तो नीचे 1 लिखोगे। और आपको सिर्फ मतलब है ज़ीरो देखना, ज़ीरो कब देखना है आपको, किस किस किसके रेफरेंस से देखना है। तो जब आप पॉइंट हटाते हो, पॉइंट के राइट साइड में जितने डिजिट हैं आपको उतने ज़ीरो यहाँ लगा देने हैं और उसको कट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ये कितना हो गया ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी, ये आपका पी वाई क्यू फॉर्म हो गया, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, बचपन पूरा बीत गया है इस चीज़ को यूज करते हुए, तो इस पे हम लोग उतना ज़्यादा डिस्कशन नहीं करते हैं, बस इतना समझ लो कि आप टर्मिनेटिंग Decimal Expression को पी अपॉन क्यू फॉर्म में लेके आ सकते हो और कैसे लाते हैं वो मैंने आपको ये बता दिया, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं, they are also a kind of rational numbers, और ये भी रेशनल नंबर्स वाले पार्ट में आ जाते हैं, ठीक है। अभी मैं डीप डिस्कशन करूंगा रेशनल नंबर्स के ऊपर, लेकिन चलो जब तक ये चल रहा है इसको आप डायरेक्ट इतना याद रखो। अब बात करते हैं नॉन टर्मिनेटिंग और infinite. Non terminating rational, rational numbers जो होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग सॉरी जो Decimal Expression होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग का क्या मतलब है कि ये स्टॉप नहीं होने वाले।
नॉन टर्मिनेटिंग का क्या मतलब हो गया कि ये स्टॉप नहीं होंगे। मान लो लिखा है zero point three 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 और ये इनफाइनाइटली चलता चला जा रहा है, ये कभी एंड नहीं होने वाला। अगर लिखा है zero point six seven six seven six seven तो ये कहीं ना कहीं चलता चला जा रहा है, ये कभी एंड नहीं होने वाला। अगर वहाँ पे कहीं पे लिखा है zero point one two one, one seven one five two three five nine dot dot dot, कभी ख़त्म नहीं होगा। तो ये इस टाइप की जो चीज़ें होती है, इस टाइप के जो Decimal Expressions होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग का क्या मतलब है यहाँ पे, सीधा सीधा सिंपल सा मतलब है कि ये कभी एंड नहीं होंगे, ठीक है। अब नॉन टर्मिनेटिंग के भी यहाँ पे मैंने आपको दो टाइप बता रखे हैं। पहला टाइप क्या होता है, रिपीटिंग और रिकरिंग। दूसरा क्या होता है, नॉन रिपीटिंग या नॉन रिकरिंग। तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग क्या होता है कि नॉन टर्मिनेटिंग से क्या मतलब है कि एक तो ये खत्म नहीं हो, एंड नहीं होने वाले, एंडलेस है ये, इनफाइनाइट है। और रिपीटिंग से क्या मतलब है कि इसमें कोई पर्टिकुलर पार्ट इनका बार बार रिपीट हो रहा होता है। जैसे point three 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 three, तो यहाँ पे पॉइंट थ्री जो थ्री बार बार रिपीट हो रहा है। अगर आपके सामने लिखा है, मान लो यहाँ पे, अगर मान लो यहाँ पे लिखा है आपके सामने पॉइंट थ्री थ्री, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया था यहाँ पे जब पढ़ाया था। अब देखो ये थ्री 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 बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाले सेक्शन में। सिमिलरली यहाँ देखो six seven six seven six seven बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये भी किस में आ जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग में। तो एन टी आर इसको आप शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हो। देखो एन टी आर बन गया यहाँ पे, तो ये सारे के सारे क्या हो गए, एन टी आर्स। अब यहाँ ज़रूरी नहीं कि एक नंबर जैसे थ्री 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 बार बार रिपीट हो रहा है, ये ऐसे भी हो सकता था, लाइक यहाँ देखो ये ऐसे भी लिखा जा सकता था कि zero point one two zero seven zero seven zero seven. ज़रूरी नहीं कि पॉइंट के बाद जो भी लिखा है वो पूरा पूरा टाइम जो चीज़ है टर्म है वो पूरा पूरा रिपीट हो। हो सकता है बस जीरो सेवन जीरो सेवन हो रहा है यहाँ पे रिपीट, लेकिन वन टू नहीं हो रहा था, तो ये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। इन शॉर्ट सिंपल सी बात है कि एक तो ये एंड नहीं होंगे और इनका कोई एक पार्ट होगा जो बार बार यहाँ पे रिपीट हो रहा होगा। चलो अब यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट बात क्या आती है, वो बात ये है, इसको साइड में कर देते हैं। अब यहाँ इम्पोर्टेंट एक और बात है, वो चीज़ क्या है वो और देख लो कि अगर मान लो यहाँ पे इस तरीके से लिखा है, मान लो यहाँ पे लिखा है zero point three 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 और ये बार बार रिपीट हो रहा है, तो इसको हम लोग शॉर्ट में क्या कर देते हैं, ज़ीरो पॉइंट थ्री और थ्री पे बार लगा देते हैं। जो भी मेंबर रिपीट हो रहा होता है उस पर हम बार लगा देते हैं। अगर यहाँ लिखा होता जैसे वो एक केस था one point one two zero seven zero seven zero seven, तो जो भी पार्ट रिपीट हो रहा हो उतने पार्ट पे आप बार लगा दो। यहाँ क्या करोगे, zero point one two zero seven लिखोगे, सिर्फ जीरो सेवन रिपीट हो रहा है इसलिए जीरो सेवन पे बार लगा दोगे। अगर लिखा होता zero point six seven six seven, six seven ये रिपीट हो रहा है तो आप इसको कैसे लिखोगे, यहाँ पे आप क्या करोगे, आप यहाँ लिख देते इसको ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन पे बार, ऐसे भी लिख सकते हो वन पॉइंट थ्री फाइव सेवन हो सकता है सिर्फ फाइव सेवन बार बार रिपीट हो रहा हो, तो ये एक तरीका होता है। अब देखो यहाँ पे पॉइंट्स क्या लिखे हुए हैं नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग के, यानी एन टी आर्स के, कि they can be expressed in P by Q form. तो एक चीज़ याद रखो, जितने भी Decimal Expression जो होते हैं उनको आप पी बाई क्यू फॉर्म में अगर आप लेके आ सकते हो, वो सारे के सारे रेशनल नंबर्स की कैटेगरी में आते हैं। हालाँकि रेशनल नंबर्स में आपको इन डिटेल, अ, फिर से आगे दोबारा से मैं इसको समझाऊँगा, लेकिन अभी इस पर्टिकुलर सेक्शन में ये चीज़ें आपको समझनी ज़रूरी हैं, ठीक है। तो क्या होगा, एन टी आर्स जो है नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, तो इनमें सबसे पहली चीज़ तो क्या कि रिपीट होता है और, अ, एंड नहीं होते ये नंबर्स, जब भी Decimal Expression स्पेशली जब मैं इसकी बात कर रहा हूँ। They can be express in P by Q form. अब पी बाई क्यू फॉर्म में ये तो आपने समझ लिया कि इनको एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन कैसे करेंगे वो अगला मसला है। तो अगला क्वेश्चन आता है कि इनको कैसे हम लोग पी अपॉन क्यू फॉर्म में लेके आएँगे। तो अब इस चीज़ को देखते हैं। मान लो आपके सामने लिखा हुआ है ज़ीरो पॉइंट थ्री बार, ये पहले जब मैं पहला जो केस बता रहा हूँ ये तब मैं बता रहा हूँ जब यहाँ पे ज़ीरो रहेगा, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट थ्री बार के लिए आप क्या करोगे, ज़ीरो के राइट साइड में जो लिखा है आप उस नंबर को लिखोगे, तो मैंने थ्री लिख दिया, और इसके बाद ज-, जितने डिजिट के ऊपर बार लगा है उतनी बार नाइन लिखोगे, क्योंकि यहाँ एक ही डिजिट के ऊपर बार लगा था तो मैंने एक बार नाइन लिखा, इसको मैंने कट कर दिया तो क्या आ गया वन बाई थ्री। अगर इसकी जगह लिखा होता ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन और सिक्स सेवन पे बार होता तो मैं क्या करता, देखो सिक्सटी सेवन लिखा मैंने, और क्योंकि दो डिजिट के ऊपर बार लगा था तो मैं इसको डिवाइड कर देता कितने से, नाइन्टी नाइन से। बड़ा सिंपल सा चीज़ है, कोई भी नई चीज़, बहुत बड़ी चीज़ नहीं है ये। इसके बाद अगर यहाँ लिखा होता वन पॉइंट सेवन, अ, थ्री टू और पूरे के पूरे पे बार होता सेवन थ्री टू पे, तो मैं क्या करता सेवन थर्टी टू यहाँ लिखता, और ये जो तीन डिजिट पे बार है तो मैं यहाँ अपॉन में तीन बार नाइन लिखता, यानी nine hundred and ninety nine. Clear है? तो ये पहला केस हुआ कि यहाँ पे आपका ज़ीरो लिखा हुआ है और इसके ब-, अ, राइट साइड में जो भी नंबर लिखा है पूरे के पूरे के ऊपर बार है, पहला केस। अब दूसरा केस क्या बनता है, जैसे कि हम लोग ने एक केस यहाँ पे ये भी पढ़ा था कि zero point one two zero seven और सिर्फ जीरो सेवन पे बार है, पूरे पे बार नहीं है। अगर पूरे वन टू जीरो सेवन पे, अच्छा देखो अगर यहाँ पूरे वन टू जीरो सेवन पे बार होता तो आप क्या करते, वन टू जीरो सेवन लिखते, चार डिजिट पे बार है तो चार बार आप यहाँ पे नाइन लिख देते, आपका काम हो जाता। लेकिन क्योंकि पूरे डिजिट पे तो बार है ही नहीं, बार कितने पे है सिर्फ यहाँ पे, बार तो सिर्फ जीरो सेवन के ऊपर है, यहाँ पे वन टू जीरो सेवन और जीरो सेवन के ऊपर बार है। तो ऐसे केस में क्या करोगे, पॉइंट के राइट साइड में जो भी लिखा है पूरा नंबर लिखो, माइनस। अब जिस, जिस, जितने डिजिट्स के ऊपर बार नहीं है उनको एज अ नंबर लिख दो, जैसे वन टू पे बार नहीं है तो इसको आप वन टू यानी कि ट्वेल्व लिख दोगे, इसको माइनस कर दोगे। अपॉन में जितने डिजिट के ऊपर बार होता है उतनी बार हम लोग नाइन लगाते थे, यहाँ पे भी लगाएँगे। खास बात यह है कि जितने डिजिट के ऊपर बार नहीं है उतनी बार आप ज़ीरो लगाओगे। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे यहाँ पे आप वन टू ज़ीरो सेवन में से वन टू को माइनस करोगे हाँ, तो ये कितना आ जाएगा वन वन नाइन फाइव और अपॉन में कितना होगा nine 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 nine, sorry nine nine zero zero. ये आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। आपको इस तरह से यहाँ पे इसको एक्सप्रेस करना पड़ेगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। एक दो एग्जाम्पल और यहाँ पे हम लोग इसी टाइप के करते हैं। लाइक लिखा है ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री टू और सिर्फ टू पे बार है, तो मैं क्या करूँगा, सिक्स थर्टी टू लिखा माइनस सिक्सटी थ्री के ऊपर बार नहीं है तो सिक्सटी थ्री को इसमें से माइनस कर दूंगा अपॉन एक, एक डिजिट के ऊपर बार है तो मैं एक नाइन लिख दूंगा और दो डिजिट के ऊपर बार नहीं है तो मैं नाइन हंड्रेड लिख दूंगा। बाकी कुछ नहीं करना, बस अब इसको सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है। <clears throat> दूसरी चीज़ इसके अलावा अब मैं मिक्स कर देता हूँ चीज़ों को। ये मैंने चीज़ें आपको कब बताई, जब आपके लेफ्ट साइड में हमेशा ज़ीरो लिखा हो, ठीक है, उस टाइम के लिए ये केस काम करता है। जैसे ज़ीरो पॉइंट वन टू थ्री और टू थ्री पे बार है तो आप क्या करते हैं, इसके लिए वन टू थ्री लिखते हैं, माइनस जितने पे बार नहीं है, माइनस वन पे नहीं है तो आप वन माइनस करते, अपॉन में क्या करते हैं, दो डिजिट के ऊपर बार है तो नाइन नाइन लिखते और एक के ऊपर नहीं है तो ज़ीरो लिखते, यानी one twenty two upon nine nine zero आपका आंसर होता। लेकिन अब हम लोग क्या डिस्कस करते हैं, मिक्स कर देते हैं चीज़ों को। अगर आपके सामने लिखा है, देखो अगर आपके सामने लिखा है, अ, ज़ीरो पॉइंट थ्री बार तो आप क्या करोगे, थ्री अपॉन नाइन। लेकिन अगर आपके सामने मान लो ये लिखा हो कि वन पॉइंट थ्री और अब थ्री पे बार है, तो या तो आपको इसको ये करना पड़ेगा कि आप वन को अलग करो और पॉइंट थ्री बार को अलग करो, और पॉइंट थ्री बार को आप क्या लिखोगे, थ्री अपॉन नाइन यानी कि वन बाई थ्री, और उसके बाद आप क्या करो one plus one by three करके, तो या तो इसको ऐसे ही लिख दो one and one by three, या फिर इसको आप क्या करोगे फोर बाई थ्री। ये तो एक तरीका ये है। अच्छा, दूसरा तरीका क्या हो जाएगा इसके बाद, दूसरा तरीका और क्या हो सकता है यहाँ पे, दूसरा तरीका ये है कि आपको मैंने अभी बताया वन पॉइंट थ्री बार मान लो आपके सामने लिखा है, तो आप क्या करो इसको पूरा थर्टीन लिख लो। जितने के ऊपर यहाँ पे मान लो बार नहीं है, लाइक वन के ऊपर बार नहीं है, तो इसको आप माइनस कर दो अपॉन। अब जब आप अपॉन में लिख रहे हो, ये यहाँ इंपॉर्टेंट है कि अब आप यहाँ क्या लिखोगे, यहाँ हमेशा आपको पॉइंट के राइट साइड वाले पार्ट को देखना है, लेफ्ट वाले को छोड़ देना है, कुछ नहीं करना उसका। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, लेफ्ट सॉरी राइट साइड में जो पार्ट है वो एक डिजिट है थ्री, और उस एक डिजिट के ऊपर बार है, तो जब भी एक डिजिट के ऊपर बार होता है तो हम लोग किससे डिवाइड करते हैं, नाइन से। तो ये कितना आ जाएगा ट्वेल्व अपॉन नाइन, यानी कि फोर बाई थ्री आपका आंसर देखो फिर से आ गया। अगर यहाँ लिखा होता वन पॉइंट थ्री सेवन और थर्टी सेवन के ऊपर बार है, तो मैं क्या करता इसको वन थर्टी सेवन लिखता, माइनस वन के ऊपर बार नहीं है तो मैं माइनस वन करता इसमें अपॉन। अब मुझे क्या देखना है, सिर्फ पॉइंट के राइट साइड वाले डिजिट्स, तो यहाँ पर राइट साइड में दो डिजिट हैं तो दोनों पे बार है, तो मैं क्या कर दूंगा नाइन्टी नाइन, यानी ये कितना हो जाएगा one thirty six upon ninety nine, ये अपना यहाँ पे आंसर आ जाएगा। ठीक है, कुछ और क्वेश्चन भी यहाँ पे कर सकते थे, लाइक लिखा होगा one point one three seven और मान लो और थ्री सेवन पे बार है, तो आप क्या करोगे वन वन थ्री सेवन पूरा नंबर लिखो, माइनस बार कितने पे नहीं है वन वन पे, तो वन वन को माइनस करो अपॉन। अब आपको देखना क्या है, पॉइंट के सिर्फ राइट साइड वाले डिजिट, तो दो डिजिट के ऊपर बार है तो नाइन नाइन लिख दिया और एक के ऊपर बार नहीं है तो जीरो लिख दिया। इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया ये चीज़। अब आते हैं अगले टाइप के ऊपर। अगला टाइप क्या है, non repeating recurring, sorry non repeating या non recurring, non terminating non repeating. तो इस पर्टिकुलर केस में आपको करना क्या है वो समझ लो।
<coughs> यहाँ आप क्या करते हो, ये वो वाले नंबर्स हैं जो ना तो टर्मिनेट होंगे और ना रिपीट होंगे। जैसे ज़ीरो पॉइंट, यहाँ एक एग्जांपल है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और zero point zero one double zero one triple zero one. यहाँ देखो कोई चीज़, अब अगर zero one zero one repeat होता तो एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हो रहा है। यहाँ क्या कर रहे हो आप, पहले ज़ीरो वन हुआ, फिर double zero one triple zero one, या फिर इसकी जगह ऐसा भी हो सकता था कि zero point one two three seven, फिर one five one three one zero nine, ऐसे करके। कोई मतलब कोई लॉजिक ही नहीं है कि एक पर्टिकुलर पार्ट रिपीट हो रहा हो और ना ख़त्म ही हो रहा है। तो ऐसे केसेस को क्या कहते हैं, ऐसे केसेस को हम लोग बोलेंगे non terminating non repeating. Non terminating का क्या मतलब, ख़त्म नहीं होगा, ठीक है, वो एंड नहीं होगा। और नॉन रिपीटिंग का क्या मतलब कि अब ये रिपीट भी नहीं होगा। तो एक तो ये वाली चीज़ हो गई, दूसरी चीज़ हो गई पाई, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक चीज़ यहाँ मिस हो गई ई, ई और पाई दोनों क्या होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। इसके बाद square root of imperfect squares, imperfect squares के जब भी आप स्क्वायर रूट लोगे तो वो सारे के सारे कैसे होते हैं, non terminating non repeating. They can't be expressed in the form of P by Q. इन सारे नंबर्स को पी बाई क्यू फॉर्म में आप एक्सप्रेस नहीं कर सकते हो। और क्योंकि आप, मैंने आपको क्या बताया, जिन डेसिमल एक्सप्रेशंस को आप पी अपॉन क्यू फॉर्म में लेके नहीं आ सकते हो, ठीक है, वो क्या कहलाएँगे, इरेशनल। जिनको लेके आ सकते हो वो रैशनल। तो इनको सीधा याद कर लो, ये कौन से नंबर हो गए, इरेशनल नंबर्स। तो थोड़ा सा डिस्कशन इनके ऊपर हम लोग करते हैं। चलो, अगर कोई नंबर लिखा है zero point one three five one nine two one three two और ये इनफाइनाइटली जा रहा है, ना तो ख़त्म हो रहा है, ना तो टर्मिनेट हो रहा है, ना ये रिपीट हो रहा है, तो ये किस कैटेगरी में आएगा, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। इसके साथ साथ ये एक इरेशनल नंबर भी होगा। अभी हम लोग फिर से डिटेल में इरेशनल पढ़ेंगे तो मैं फिर पढ़ा दूँगा। इसके बाद दूसरी जो कैटेगरी होती है बड़ी इंपॉर्टेंट नंबर है और आपने बचपन से पढ़ा है इसको, और इसमें बहुत सारा कन्फ्यूजन लोगों को होता है कि पाई जो है, पाई क्या होता है, non terminating non repeating. In short इसकी वजह से ये क्या हो जाता है, इरेशनल नंबर्स। जबकि 22 अपॉन सेवन अगर अपन लोग लेंगे तो ये तो देखो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होता है, ये रिपीट होगा, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि ये होगा रेशनल नंबर्स। अच्छा, पाई को आप और क्या लिखते हो, 3.14 भी लिखते हो, ये भी रैशनल नंबर्स है, ये भी नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है। इनफैक्ट ये तो अगर आप लिख रहे हो तो ये तो टर्मिनेटिंग है, ठीक है, रेशनल नंबर है। लेकिन अब समझने वाली बात क्या है, ऐसा होता क्यों है एक्चुअल में। पाई क्या होता है, पाई होता है सरकमफ्रेंस ऑफ डाय और डायामीटर, इन दोनों का रेशियो। अगर एक कोई आप सर्कल लोगे और इस सर्कल में मैं क्या कर रहा हूँ, एक मिनट, मैंने एक थ्रेड लिया, ये थ्रेड मैंने इसके ऊपर रखा और मैंने इसकी सरकमफ्रेंस निकाली, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, इस थ्रेड को लेके मैंने इसका डायामीटर निकाला। इन दोनों का जब मैं रेशियो निकालूँगा तो ये non terminating non repeating number आएगा, जिसको हम लोग इन शॉर्ट पाई बोलते हैं। तो पाई की जो वैल्यू आती है वो आती है three point one four one five nine, और ये इनफाइनाइटली चलती जाती है, ना तो रिपीट होती है, ना ये जो है, ये एंड होती है, ना ये रिपीट होती है, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग हो गई। अगर आप ट्वेंटी टू अपॉन सेवन करोगे तो ये कितना आ जाएगा, three point one four one six and, ये हो जाएगा। जब ये, अब समझने वाली बात क्या है यहाँ पे कि ये कहीं ना कहीं आप देखो one four one five nine, इसको अगर आप राउंड ऑफ कर दोगे तो ये ऑलमोस्ट इक्वल हो जाएगा। तो the values are almost equal but not exactly equal, ये चीज़ समझनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ हम लोग रिसर्च नहीं करते हैं, इसलिए पाई को हम लोग क्या लिख देंगे, twenty two upon seven. The values are almost equal not exactly equal, ठीक है। सिमिलरली दो डिजिट तक आप देखोगे तो देखो 3.14 भी इसीलिए इसको लिख देते हैं क्योंकि ये दो, दो डिजिट तक इक्वल है। तो बस इतना याद रखो कि ये जो दो नंबर्स हैं ये रैशनल नंबर्स होते हैं, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, और ये तो नॉन टर्मिनेटिंग भी नहीं है, टर्मिनेटिंग है, इसको आप three one four upon hundred लिख दोगे। तो ये दो रैशनल नंबर हैं, जबकि पाई जो है वो इरेशनल है, ठीक है। लॉजिक सिर्फ इतना है कि ये जो वैल्यूज़ हैं वो ऑलमोस्ट इक्वल होती हैं, इसलिए हम लोग उनको यूज़ कर लेते हैं, they are not exactly equal, तो वो एग्जैक्टली इक्वल नहीं है, इस वजह से वो इरेशनल हो जाता है पाई, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आता है। इसके अलावा square root of imperfect square. अब इम्परफेक्ट स्क्वायर क्या होते हैं, जैसे अंडर रूट फोर है तो इसका तो आपको स्क्वायर रूट पता है टू है, अंडर रूट वन का क्या है वन, लेकिन अगर अंडर रूट टू का मैं पूछूँ तो क्या इनका जो आंसर आएगा वो इंटीजर्स के फॉर्म में आ रहा है, नहीं आ रहा है। ये जब भी आप करोगे तो ये आंसर हमेशा आएगा नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। मतलब आपने जैसे पढ़ा है इसका आंसर क्या आता है one point four one four dot dot dot. ये ना तो टर्मिनेट होता है ना कोई पर्टिकुलर चीज़ इसमें रिपीट होती है। सिमिलरली अगर आप बात करो under root three, under root five, under root seven, under root ten कर दो, under root nine, under root nine irrational है नाइन, अंडर रूट नाइन का तो आंसर थ्री होता है, तो थ्री को आप थ्री बाई वन लिख सकते हो, पी अपॉन क्यू फॉर्म में उसको लेके आया जा सकता है। तो ये सारे के सारे I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि, अ, जो है इरेशनल नंबर्स यहाँ पे कौन से, इनफैक्ट इरेशनल रेशनल हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आपको यहाँ पे डेसिमल्स को बहुत अच्छे से समझना था कि डेसिमल एक्सप्रेशंस जो होते हैं सबसे पहले तो टर्मिनेटिंग होंगे, नॉन टर्मिनेटिंग होंगे। टर्मिनेटिंग कौन सा जो एंड हो जाते हैं और नॉन टर्मिनेटिंग नहीं एंड होते हैं। अब नॉन टर्मिनेटिंग में भी दो टाइप्स हैं, एक तो रिपीटिंग जो खत्म तो नहीं हो रहे लेकिन रिपीट हो रहे हैं बार बार, ठीक है। दूसरे नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग जो ना तो खत्म हो रहे हैं और ना रिपीट हो रहे हैं। आपको बस इतनी चीज़ याद रखनी है कि जो टर्मिनेटिंग है और जो नॉन टर्मिनेटिंग में रिपीटिंग है, ये दो जो है इनको पी अपॉन क्यू फॉर्म में लेके आ सकते हैं, इसलिए they are, uh, rational numbers, ठीक है। जबकि नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग जो नंबर्स होते हैं उनको आप पी अपॉन क्यू फॉर्म में लेके नहीं आ सकते हो, तो they are not rational number, uh, और they are, uh, irrational numbers. इनको क्या बोलते हैं पर्टिकुलरली इरेशनल नंबर्स। दूसरी चीज़ कि इनमें आते कौन-कौन से नंबर्स हैं। एक तो पाई, एक तो आपका ई हो गया, इसके अलावा इम्परफेक्ट स्क्वायर जितने भी होंगे उनका स्क्वायर रूट हो गया, या फिर आप अपने मन से कोई नंबर बना सकते हो जो ख़त्म भी नहीं हो रहा हो और जो है रिपीट भी नहीं हो रहा हो, ठीक है। I hope आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अगर आपको कोर्स पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इसके साथ में hit the bell icon so that you can, uh, get notification of my upcoming videos, और आपकी कोई भी वीडियो इसकी वजह से मिस भी नहीं होगी, ठीक है। और अभी हम लोग ने Decimal Expression पढ़ लिया है, इसके बाद अगला पार्ट जो हम लोग करेंगे उसमें rational number, irrational numbers, real numbers, uh, imaginary numbers और कॉम्प्लेक्स नंबर, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे और कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे। Thank you so much.